हेलो स्टूडेट माइसल्फ सैली शुमा मौर्या और आज हम अपने एमेस चौहान के क्वेशन आंसर के सीरीज को फॉर्दर कंटिन्यू करते हैं आज हम करेंगे आपके अलकाइन्स के लेवल बन का क्वेशन 11 क्वेशन 11 में हमसे बोल रखा है कि विच कॉंबिनेशन इस बेस्ट फॉर प्रिपरेशन ऑफ दी कंपाउंड ए शोन बिलो यहां पर आपको चार ओप्षन दे रखे हैं और आपको बताने कि इसमें से कौन सा ओप्षन करेक्ट होगा जिससे कि हम कंपाउंड एका तो उसमें क्या कर रहा है उसी पर्टिकुलर कार्बन की स्टीरोकेमिस्टि को डिस्टरब कर रहा है तो ऐसा ऑप्षन क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा इन सिमिलर फैशन अगर आप option D को भी देखोगी तो वो भी आपका eliminate out-up कर सकते हो ठीक है क्योंकि उसमें उसी carbon की stereochemistry disturb कर दे रही है लेकिन अगर आप option B को एक बार ध्यान से देखें तो option B में क्या हो रहा देखें ये carbon है उसकी stereochemistry कुछ इस टाइप से है यह H आपका which position पे CS3 कैसे है आपका dash position पे यहां पे आपका C2H5 लगा हुआ है फिर यह है carbon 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 और यहां पे BR लगा हुआ है ठीक है हम किसके साथ में reaction करा रहे है हम reaction करा रहे है आपका यह देखें यहां पे BR है और हम reaction करा रहे है आपका C triple bond C minus H ठीक है इस टाइप से reaction करा रहा है तो अब आपको पता है यहाँ पर क्यों होगी substitution reaction हो जाएगी यह इस carbon पर इस तरह से attack करेगा और bromine एक अच्छा living group है तो यहाँ से क्या होगा वो निकल जाएगा तो आप देखिए जो final compound बनेगा वो क्या बन जाएगा यहाँ से हो जाएगा यह CS3 इस तरह से यह H यहाँ पर है यह C2H5 carbon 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 और यह से connect जाएगा C triple bond CH यही देखिए हमको compound हो हाँ पर form करना था और वही हमारा बन चुका है ठीक है तो इस तरह से क्या correct answer हो जाएगा हमारा option भी हमारा correct answer हो जाएगा question 12 question 12 हमसे पूछता है यहाँ पर कि which one of the following is the intermediate in the preparation of a ketone by hydration of an alkyne in presence of sulfuric acid and mercuric to sulfate तो दीखिए यहाँ पर जो हमारा question है वो कुछ इस type से है कि जैसे माल लिजे आपके पास कोई भी इस type का alkyne present है ठीक है इस तरह का कोई भी अगर आपके पास alkyne present है आप इसका hydration कराना चाह रहे है hydration कराना किसके presence में चाह रहे है Hg2 plus और H2SO4 यह reaction किसके लिए यूज होती है यह use होती है hydration of alkyne के लिए हम use करते हैं ठीक है तो बोलता है कि इस reaction का एक intermediate को आपको बताना है तो दीखिए इसमें जो hydration होता है वो किस तरस होता है कि आपको जैसे यह bond इसके उपर आपको क्या करना है marconic off rule के साब से water का addition करना है तो अगर आप marconic off rule के साब से water का addition करेंगे तो आप बता है यह आप किस तरस addition करेंगे यहाँ पर OH रख देंगे और इस position पर क्या कर देंगे तो यह convert हो जाएगी आपकी keto format में, तो इसको अगर आप इसके particular keto form में convert करेंगे, तो आपको finally compound कुछ इस type से देखने लग जाएगा, ठीक है, तो यह आपका final compound, तो इसकी keto format कुछ इस type से आपकी हो जाएगी, तो यह हमारा क्या हो जाएगा, final answer हो जाएगा, तो आपको intermediate पुछाते हो, तो यह आपका D option में यही बना हुआ है, तो वो क्या हो जाएगा, correct हो जाएगा, यह basically एक आपकी named reaction के अंदर का दिया आता है, कुछ रेव reaction बोलते हैं इसको, तो इसके अंदर इसको हम पढ़ते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे मैं reaction की mechanism मैं जबने discuss कर रहे हूं, बस आपको यह short में बता रहा हूं, कि जब भी आप किसी terminal, मतलब किसी भी alkyne का hydration करते हैं, यह reaction किस के लिए use होती है, hydration के लिए use होती है, जब भी आप hydration करते हैं, तो मारको निकॉफ रूल के हिसाब से, उस triple bond के उपर क्या करिए, आप addition करवा है, और यह जो inol form होगा, यह किस तरह से work करेगा, एक intermediate की तरह वहाँ पर work करेगा, next question करते है, question 13, question 13 में हमको क्या दे रखा है, यहाँ पर एक compound हमको इस type से दे रखा है, ठीक है, यह हमारे पास इस type से compound है, और हमको final compound prepare करना है, जो कि आप देख सकते हो, हमसे पूछता है कि किस set of reagent को हम use करके, वहाँ तक हम पहुचा जा सकते है, ठीक है, तो अब आप देखिए, आप किनी भी options को जा सकते हो, option C को एक बार आप यहाँ पे देखिए, ध्यान से, तो अगर आप option C में देखेंगे, तो पहले इसकी reaction किसके साथ में कराई जा रही है, N-A-N-H-2 के सा जाएगा O-CH2 C triple bond C minus, ठीक है, अब हमको finally किसके साथ में reaction करानी है, यहाँ पे कराना है, I-CH2 CH2 CH2 BR, ठीक है, देखिए, जो हमको final compound बनाना है, उसमें आपको देखिए, ब्रोमीन को रखना है, ठीक है, जो आप ऊपर देख रहो है, यहाँ पे, हमें जो final compound बनाना है, उसमें ब्रोमीन को stay कराना है, ठीक है, तो ब्रोमीन कब stay होगा, जब ब्रोमीन leave ना करे, यानि ब्रोमीन कब leave नहीं करेगा, जब ब्रोमीन से अच्छा कोई और living group compound present हो, ताकि वो negative chart उस living group पो निकाल के चला जाए, और इस ब्रोमीन को touch ना करे, तो अगर आप option A और option B देखेंगे लेकिन इस carbon पे attack होगा और यहां से कौन सा leave हो जाएगा, iodine leave हो जाएगा, क्योंकि iodine आपका अच्छा living group होता है in comparison to bromine, तो देखेंगे जो structure हमको बनाना है, वह structure क्या हो जाएगा, form हो जाएगा, तो simple सा concept यह था कि हमको final structure में bromine चाहिए, यानि bromine leave नहीं करना चाहिए, या तो ही हम इसको proceed कर सकते हैं, तो इससाब से कौन सा हमारा सही answer हो जाएगा, option c हमारा जो है, वो correct हो जाएगा, question 14, question 14 में हमसे क्या कह रहा है, आपको कुछ इस type से compound दे रखा है, h c triple bond c ph, ठीक है, आपको इसको साथ reaction करानी है i2, और यहां पे आपको कुछ इस type को इन्होंने compound बना के रखा है, ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा इस type के एक बार compound की कुछ information आपको देता हूँ, ठीक है, देखिए, ध्यान तर समझने की कोशिश करिएगा, हमारे पास basically 3 तरह के compound होते है, ठीक है, वैसे तो है कई सारे, देखिए, एक होता है इस type का compound, ठीक है, मतलब cyclohex में एक atom को हमने replace कर दिया nitrogen से, इसको हम बोलते है, पिप्रदीन, ठीक है, इसका नाम क्यों होता है, पिप्रदीन होता है, ठीक है, एक compound हमारे पास इस तरह से और होता है, जब उसी cyclohexin में हम 2 carbon atom को, जो 1,4 position पे थे nitrogen से replace कर दे, तो इसका नाम होता है, पिप्रदीन, इसको क्या बोलते हैं, पिप्रदीन, ठीक है, और similarly, अगर एक nitrogen को oxygen से, और इसको इस तरह से कर दे, जो यह compound यहाँ पे बना हुआ, इसका नाम हो जाता है, morpholine, ठीक है, तो यह काफी important नाम है, जो आपको ध्यान में रहने चाहिए, ठीक है, क्या क्या नाम बोला है, एक बोला पिप basic con है, ठीक है, आपको मतलब basically sequence बताने है, कि इन तुनों सबसे ज़्यादा basic con है, तो यह भी एक काफी अच्छा question आपके सामने बनता है, सबसे ज़्यादा basic con है, पिप्रदीन, पिप्रदीन या morpholine, तो यहाँ पे morpholine का structure बना हुआ है, morpholine होता क्या है, morpholine आपका एक base होता है, base का काम क्या होता है, acidic hydrogen को abstract करना, आपको पता है, यह alkyne है, तो यह hydrogen कैसा है, इसका acid, तो पहले step में क्या होगा, कि उस hydrogen को यह क्या करेगा, इस तरह से abstract कर लेगा, और यहाँ पे बन जाएगा, C-, अब सामने क्या पढ़ा हुआ, इसके iodine पढ़ा हुआ, तो यह इसके उप compound क्या बन जाएगा, P-H-C- triple bond C, इससे जुड़ जाएगा, I, तो इस types का हमको यहाँ पे compound देखने को मिल जाएगा, ठीक है, तो यह से हमको किस option में बना हुआ है, ऐसा हमको option C में बना हुआ है, तो वो क्या हो जाएगा, हमारा correct answer हो जाएगा, question 15, question 15 में हमसे क्या बूसता है, यहाँ पे आपको कुछ एक compound दे रखा इस तरह से, ठीक है, C- triple bond CH, पहले किसके साथ में reaction करानी है, हमको, N-H2 के साथ में reaction करानी है, sodiumite, हमको पता है, यह acidic hydrogen है, तो इसी को क्या करेगा, abstract कर लेगा, तो एक बार अगर इसको बना ले, C- triple bond C-, ठीक है, फिर हमको किसके साथ में reaction करानी है, simply करानी है, C-S3-BR के साथ में, तो एक substitution reaction हो जाएगी, यह यहाँ पे attack करेगा, और BR क्या होगा, leave कर जाएगा, तो अगर हम यहाँ पे फिर उसे बनाए, तो यह कुछ इस टाइप से हमारे सामने यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है, लास्ट में किसके साथ reaction करानी है, वन मूल अफ लिनलार्स केटालिस्ट, ठीक है, H2 के साथ में करानी है, तो आपको पता है, यह जो लिनलार्स केटालिस्ट है, यह कैसा addition देता है, आपका, किस तरह का alkene produce करता है, यह cis type का alkene आपका produce करता है, ठीक है, और इसका addition कहाँ पे होगा, जहसको जादा जरूवत है, double bond को ज़्यादा जरूवत है, या triple bond को, obvious ही वात है, triple bond को ज़्यादा जरूवत है, इसके reactivity ज़्यादा है, तो यह पर reaction होगा, तो finally जब reaction हो जाएगा, तो यह compound आपको कुछ cis format में arrange होता हुआ दिखेगा, ठीक है, मतलब दोनों hydrogen इस type से set होंगे, तो अगर ऐसा कहीं पे ब direct हो जाएगा, ठीक है, next question करते है, question 16, question 16 में क्या पूछा है, which of the following alkyne on treatment with hydrogen 2 moles give an optically inactive compound, काफी सर्वल question है, आपको बस यह ध्यान रखी कि कोई साब भी alkyne हो, अगर इसके उपर क्या करेंगे, 2 moles hydrogen से आप treat कर देंगे, तो यह किस में कनोट जाएगा, simply alkyne में कनोट जाएगा कोई भी इसमें unsaturation नहीं बचेगा, तो जितने भी option है, सब आपकी alkyne वाले option ही है, तो 2 moles H2 से जब भी reaction होगा, तो कोई भी आपका product उसमें बचेगा, नहीं, ठीक है, मतलब कोई भी alkyne नहीं बचेगा, तो पहला option क्या है, 3 methyl 1 pentine, तो reaction के बाद क्या हो जाएगा, आपको pent maintain बनाना पड़ेगा, सथर से 1, 2, 3, 4, 5, और 3rd position पे आपने लगा दी है, methyl, ये product, अब बताएगे, क्या ये product optically active है, क्या, नहीं, optically active, नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि देखे, इसमें कोई भी carbon क्या है, chiral ही नहीं है, तो हमारा यही क्या हो जाएगा, हमारा correct answer हो जाएग ठीक है, क्या बताया है, मैंने, कि 3 methyl 1 pen time दिया हुआ थो, अगर उसको जैसे ही आप 2 moles of H2 के साथ में reaction कराएगे, तो वो आपका product किस में convert हो जाएगा, पूरा alkane में, और alkane में convert हो गया, तो इसमें कोई भी carbon chiral नहीं है, इसवाज़ से, ये optically active नहीं हो पाएगा, तो हमारा कारबाइड की रियक्शन हमने किसके साथ में करा दी वाटर के साथ में करा दी तो दीखिए यहाँ पे होता क्या है यह C2H2 निकल जाता इस तरह से ठीक है तो यहाँ पे हमारा जो प्रोड़क्ट होता है होता C2H2 या इसी को कहते हैं इथाइन हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे प्रोड़क्ट हो जाएगा इस तरह से इथाइन हमारा प्रोड़क्ट हो जाएगा ठीक है फिर इसको हम किसके थूरू पास कर रहे हैं इसको हम पास कर रहे हैं रेड होट कॉपर ट्यूब के साथ में पास करें, red hot copper tube में, तो यहाँ पर क्या होती है, एक आपकी polymerization reaction होती है, कौन सी reaction होती है, polymerization reaction, जिसका formation क्या हो जाता है, बेंजीन का formation इस टाइप से हो जाता है, ठीक है, अगर आप एक बार देखना चाहते हो कि यह polymerization reaction कैसे होती है, तो मैं उसका यहाँ इस sequence में लिख दिया, ठीक है, अब होता क्या है, यह bond इसके उपर इस तरह से attack करता है, यह bond इधर attack करता है, और यह bond इस तरह से attack करता है, तो सब एक दूसरे से, इस sequence में क्या होंगे, जुड़ जाएंगे, ठीक है, तो अगर आप धिहान से देखेंगे, तो देखें यहाँ यहाँ पर आपका एक बेंजीन का क्या हो जाएगा, फॉर्मिशन हो जाएगा, यह आपका कुछ इस sequence में जुड़ जाएंगे आपस में, और हर जगा hydrogen लगवा, यह देखें किसका structure बन चुका है, यहाँ पर बेंजीन का बन चुका है, ठीक है, यह आपकी reaction NCRT में भी दी ग गया, इथाइन बन गया, उसको red heart copper tube के अंदर डाला, तो आपका बेंजीन बन गया, यह बेंजीन की मैंने बकाई कि, मेकेनिजम बताई किस तर से हुआ, कि इनको 3 moles को इस तर से अरेंज किया, आपस में reaction किया, तो finally यह compound हमारा वहाँ पर बन गया, ठीक है, तो इस type से इसमे किया जा सकता है, ठीक है, तो यह थे कुछ question हमारे MS चोहान के, अगर आपको किसी और question का video solution चाहिए, तो channel को subscribe करें, और comment section में question number लिखें, उसका video solution आपको provide करा दिये जाएगा, so that's all for today, and thank you for watching.